अस्सलाम जी, क्या हाल चाल है आप लोगों की? उम्मीद है जी सब लोग ठीक ठाक होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह से। व्लॉग का आगाज़ हम सुबह के साथ कर रहे हैं। सुबह के ग्यारह बज रहे हैं। मैं अभी सोकर उठी थी और उठते साथ ही मैं अपने लिए बना रही थी शरबत। इतनी ज़्यादा गर्मी हो गई है ना आजकल के सुबह उठते ही बस आपका दिल करता है कि कोई ठंडा ठंडा सा बस अंदर डाल ले और सुकून मिल जाए। अब ये ग्यारह बजे का टाइम है और आप देख सकते हैं इतनी कोई कड़कती चमकती धूप पूरे घर में आई हुई है ना, <laughs> जैसे लग रहा है जैसे दोपहर का टाइम हुआ हुआ। बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ रही है मुल्तान में तो बहुत शदीद गर्मी है, कोई फोर्टी टू, फोर्टी थ्री इस तरह से टेम्परेचर चल रहा है। आप लोग बताएं जहाँ पे आप लोग रह रहे हैं वहाँ पे क्या सिचुएशन है, गर्मी है या नहीं है। खैर यहाँ पे मैं अभी बना रही थी कैरी का शरबत है, ये काफ़ी सारा जो इसका पल्प था वो मैंने बनाकर फ्रिज में रख दिया था। बस फिर मैं रोज़ सुबह उठ रही हूँ आजकल और इसके थोड़े से चम्मच डालती हूँ और मिक्स करके जो है ना शरबत बना लेती हूँ। और बस शरबत पीने के बाद जो है फिर मैं लेट जाती हूँ और सिर्फ आराम करती हूँ। एक दो घंटे बाद ही मैं कुछ खाती हूँ कि जब मैं उठती हूँ ना उसके बाद सिर्फ मेरा दिल होता है कि मैं कुछ ठंडा ठंडा पीऊँ और उसके कुछ घंटे बाद ही फिर मैं कुछ खाती हूँ, फिर वही मेरा खाना हो जाता है, वही लंच हो जाता है। यहाँ पे बस मैं लेट के आप लोगों के जो है ना वो कमेंट्स वगैरह पढ़ रही थी और उसके बाद अब ये दोपहर के कोई दो बजे का टाइम हो रहा था और मैं बना रही थी अपने लिए सैंडविच। आप में से कुछ लोग अक्सर ये वाला कमेंट बार बार कर रहे थे कि आप ही आप इतने डेज़ अपने मेके में कैसे रह लेती हैं, प्लीज़ बता दें। <laughs> तो आपके इन-लॉज वगैरह कुछ नहीं कहते हैं। अच्छा यार, इसके एक सिंपल सा क्वेश्चन है कि आप भी अपनी फुप्पो के घर शादी कर लो <laughs> तो आप भी इतना टाइम मेके में स्टे कर लोगे और कोई कुछ नहीं कहेगा। खैर मजाक हो गई है ये। अच्छा बात ये है, एक तो पहली बात मेरी सास और मेरे हस्बैंड मेरे इन-लॉज वाले ऐसे नहीं हैं, इतनी यानी शायद किसी के पाबंदी होती हो जाने पे, लेकिन मेरा ऐसा कोई सीन नहीं है, मुझे ऐसा कोई रोक टोक नहीं है। मेरा जब दिल करता है मैं आ जाती हूँ, जितने दिन मैंने रहने होते रह लेती हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह से मेरी सास कभी माइंड नहीं करती, ना वो मुझे रोकती हैं कि इतने दिन ना रहो, इतना ना करो, तो अपनी मर्ज़ी से जितना दिल करता है मैं रह जाती हूँ। तो इसलिए ये वाला सीन है। आप में से अक्सर पूछते हैं आपकी सास कुछ कहती नहीं है, नहीं तो वो कुछ भी नहीं कहती हैं इस मामले में। सेकंड, मेरे जो हस्बैंड है वो इधर नहीं होते, वो आउट ऑफ सिटी जॉब करते हैं, तो वो हर मंथ बाद आते हैं ना, तो इसलिए फिर मैं कुछ डेज़ ससुराल में गुजार लेती हूँ, कुछ डेज़ मेके में गुजार लेती हूँ। एंड वाले डेज़ मेरे लिए काफ़ी डिप्रेसिंग और स्ट्रेस वाले हो जाते हैं, इसलिए मैं व्लॉग में नहीं बताती। लेकिन मंथ के लास्ट डेज़ पे मुझे इतना रोना और उदास वाली फीलिंग आ जाती है ना, तो फिर मैं रूटीन चेंज करने के लिए दस पंद्रह दिन मेके आ जाती हूँ। इसलिए हस्बैंड ना हो आपको उदासी तो होती है, तो कुछ दिन यहाँ रह जाती हूँ, फिर दोबारा ससुराल चली जाती हूँ। तो इस तरह से मंथ गुजर जाता है और ज़िंदगी ऐसे ही चलती रहती है और मैं रोटेट होती रहती हूँ। और यहाँ पे मेरी रोटेटिंग ज़िंदगी की स्टोरी के साथ साथ जो है सैंडविच बन चुके थे और मैंने वो खा लिए थे। और यहाँ पे ये जो तीन प्रोडक्ट्स हैं मुझे आबदा राशिद की तरफ से पीआर पैकेज आया था, जिसे मैं काफ़ी टाइम से यूज़ कर रही थी। तो इन प्रोडक्ट के रिव्यू मैं आपके साथ शेयर करने लगी हूँ। बहुत बॉम्ब किस्म के प्रोडक्ट हैं ये। सबसे पहले ये अर्बन गार्ड का three D multi functional cleanser है ऑप्टिमल्स वालों का। अच्छा ये थ्री डी मल्टी फंक्शनल क्या है कि थ्री डी मीन्स ये क्लिनज़र भी है, स्क्रब भी है और मास्क भी है। एक ही प्रोडक्ट में आपको तीनों चीज़ें मिल जाएंगी। ज़िंदगी इतनी फास्ट हो गई है कि कभी कभार इंसान पे टाइम नहीं होता कि वो अलग से क्लिनजिंग करे स्क्रबिंग करें, मास्क करें, टाइम नहीं होता तो ये बहुत अच्छी Product है। इवन मैंने अपनी ब्राइडल किट में भी ये वाली Product रख रखी थी। मैं इसी क्लिनजर को डेली बेस पे यूज़ करती हूँ। आपको इसके साथ अलग से स्क्रब मास्क लेने की ज़रूरत नहीं है, सब कुछ एक ही Product में। इसकी थिक कंसिस्टेंसी है, छोटे छोटे से पार्टिकल्स है जो कि स्क्रब के तौर पर वर्क करते हैं। अगर आपने मेकअप लगाया हुआ है तो आपने सिंपल अपना मेकअप रिमूव करो और सिंपल से दस मिनट क्लिनजिंग कर ले, फेस वॉश कर ले, आपका स्किन बिल्कुल साफ़ हो जाती है। बहुत अच्छा क्लिनजर है, टेन बाई टेन है, हाईली रिकमेंडेड है।
अच्छा सेकंड ये ओरिफ्लेम की रोल ऑन स्टिक है। ये उन लोगों के लिए होती है बेसिकली जिन्हें बहुत ज़्यादा स्वेटिंग होती है अनप्लेजेंट स्मेल होती है स्वेटिंग इशू काफ़ी ज़्यादा तो उनके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहती है। आप इसे अपने प्राइवेट एरियाज़ में अंडर आर्म्स में यूज़ कर सकते हैं। स्मेल इसकी नॉर्मल है और फोर्टी एट our ये क्लेम करते हैं कि इसकी फ्रेगनेंस रहती है, लेकिन फोर्टी एट our नहीं रहती। मैंने यूज़ किया, सिर्फ एट टू टेन आवर्स रहती है। लेकिन जो कॉलेज गोइंग और ऑफिस गोइंग गर्ल्स है उनके लिए काफ़ी बेस्ट चीज़ है। तो मेरी तरफ से ये एट बाई टेन है, अगर आप लोग लेना। अच्छा जो थर्ड Product है मेरे पास, ये ऑप्टिमल्स का प्यूरिफाइंग क्ले फेस मास्क है और ये चारकोल वाला फेस मास्क है। इनका पैकेजिंग इस तरह की, जिस तरह की एक डे क्रीम नहीं होती उस टाइप की सी पैकेजिंग है। पैकेजिंग इसकी बहुत अच्छी है, बहुत नाइस पैकेजिंग है। इसकी ग्लास बॉटल है और मैंने इसे three to four time use किया। ये काफ़ी अच्छा फेस मास्क है, स्पेशली समर में ये बहुत अच्छा रहेगा। आ, मैंने इसे अभी तक three to four time use किया, इतना सा ये यूज़ हुआ है। फिफ्टी एम एल की बॉटल काफ़ी टाइम ये आपकी चल सकती है, लेकिन बहुत अच्छा क्ले मास्क है। स्पेशली आपकी जिस चीज़ में चारकोल होती है ना, वो डीपली आपके पोर्स को क्लीन करता है। सेकेंड, ये आपको एक ब्राइट इफेक्ट भी देता है। अगर आप इसे अल्टरनेटिव डेज भी यूज़ करें तो आपकी स्किन कुछ हद तक ब्राइट भी हो जाएगी। स्किन को बहुत अच्छा साफ कर देता है, क्योंकि प्यूरिफाइंग क्ले मास्क इसके नाम से ही पता चल रहा है कि इससे आपकी स्किन बहुत साफ हो जाती है। ये भी मेरी तरफ से टेन बाई टेन है, हाईली रिकमेंडेड है। स्किन इतनी कोई डीपली ये क्लीन करता है, ऐसा लगता है आप हाइड्रोफेशियल करवा के आए हैं, इतनी अच्छी आपकी स्किन कर देता है। लेकिन मैं कहूँगी कि ये मास्क जो है वो सेंसिटिव स्किन के लिए नहीं है। इसके पीछे भी लिखा हुआ है कि do not use on sensitive skin. बाकी सेंसिटिव स्किन वाले पैच टेस्ट कर ले फिर वो यूज़ कर सकते हैं। बाकी ये मास्क भी बहुत अच्छा है। ये दोनों प्रोडक्ट्स मेरी तरफ से हाईली रिकमेंडेड है, दोनों टेन बाई टेन है, ये सेवन या एट बाई टेन है, नॉर्मल सी है, लेकिन ये दोनों बहुत कमाल की Product है। तो ये आबदा राशिद की तरफ से मुझे पीआर आया था, अगर आप लोग लेना चाहें तो इनका ये whstapp नंबर है, इंस्टाग्राम पे भी इनका अकाउंट है, आप लोग वहाँ से ऑर्डर कर सकते हैं।
बस यहाँ पे मैंने शावर ले लिया था और गर्मियों में शावर लेना सुकून के इक्वल है। जो सुकून आपको ठंडे पानी से शावर लेके गर्मियों में मिलता है ना, उस सुकून का कोई मुकाबला नहीं है। <laughs> और ये शाम का टाइम था और यहाँ पे जो है चना पुलाव बन रही थी आज जो है, और इसकी मैंने सारी तैयारी करके रखी हुई थी। हरी मिर्चें पीस रखी है, अदरक लहसुन पीस रखे हैं, टमाटर को पीस रखा है, इमली भिगो रखी है, चने बॉयल है, प्याज कट कर रखी है, दही जो है उसे फेंट रखा है, सारी चीज़ों का काम हुआ हुआ है। ज़िंदगी आसान है, अगर ये सारा काम आपको कोई करके दे देना तो बस डोई चलाए फटाफट से खाना बन जाए। मेरे ख्याल से खाना पकाना मुश्किल नहीं होता, उसकी तैयारी करना ज़्यादा मुश्किल काम है। अच्छा आप लोग ये बताएं, आप लोगों को क्या लगता है कि जो ईद है वो कब होगी? ट्वेंटी नाइन जून को होगी या थर्टी जून को होगी? मुझे लगता है कि ट्वेंटी नाइन जून को ना ईद होगी।
आप लोग बताएं आपको कब लगता है कि ट्वेंटी नाइन की होगी या थर्टी की होगी और कुर्बानी का जानवर ले लिया आप लोगों ने अभी नहीं लिया है? कुछ लोग होते हैं पहले से ही ले लेते हैं, कुछ लोग एंड के टाइम पे लेते हैं। तो आप लोग अपना बताएं आप लोग कब लेते हैं? ईद की शॉपिंग आप लोगों ने कर ली अभी या नहीं? कि मेरे ख्याल से तो जितनी गर्मी है ना इस ईद पे लॉन ही पहनी जाएगी और लॉन भी वो वाली जो सिंपल हो, ज़्यादा एम्ब्रॉयडरी वाला सूट भी नहीं पहना जाएगा ना, क्योंकि गर्मी इतनी पड़ रही है। इतनी गर्मी में दिल करता है बस बंदा झानू मानू से जो कपड़े होते हैं ना बस वही कपड़े पहने। ये जो दूसरे कपड़े होते हैं ना वो एम्ब्रॉयडरी वाले होते हैं बस अलमारी की जीनत ही बने रहते हैं कि किसी के घर में जा रहे हैं या कहीं होटल जा रहे हैं तो बंदा पहन लेता है, वरना घर में तो वो पहने ही नहीं जा रहे हैं, इतनी गर्मी जो है। अच्छा, साथ में मैं आपको इस चना पुलाव की रेसिपी बता देती हूँ जो कि बहुत आसान है, सबको ही आती है बनानी। बस मैंने थोड़ा सा मेथड चेंज किया। मैंने ऑयल लिया था, उसमें मैंने दो प्याज डाली, उसे मैंने ब्राउन कर लिया। जैसे प्याज ब्राउन होगी मैंने उसमें सारे साबुत गर्म मसाले, जिसमें छोटी इलायची, बड़ी इलायची, लौंग, काली मिर्च, दालचीनी, ज़ीरा, ये सब डाल के उसे कड़कड़ाया। उसके बाद मैंने इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डाला टू टेबल स्पून जितना, और three to four table spoon मैंने इसमें हरी मिर्चों का पेस्ट डाला है। इसे अच्छे से फ्राई किया। उसके बाद मैंने इसमें तीन बड़े साइज़ के टमाटर लिए थे, टमाटर पीस के ऐड कर दिए और इमली मैंने भिगो के रखी हुई थी, इमली इसमें डाल दी। वन टेबल स्पून सौंफ और डेढ़ टेबल स्पून धनिया, ये दोनों चीज़ों को मैंने हावन दस्ते में मोटा मोटा कूट लिया था। वो सौंफ और धनिया कूटा हुआ डाला, इससे बहुत अच्छी खुशबू आती है। और इसके अलावा मैंने मसालों में नमक डाली, लाल मिर्ची पाउडर, गरम मसाला पाउडर और मैंने बिरयानी मसाला और थोड़ा सा मैंने काली मिर्च का पाउडर डाला। हाफ़ कप जितनी मैंने दही डाली। मसाले को मैंने खूब अच्छे से भूना। जब मसाला अच्छे से भुन गया तो ये चने बॉईल किए हुए थे, ये बॉईल किए हुए चने मैंने इसमें डाल दिए। और अब हम चने को डाल के खूब इसकी भुनाई करेंगे, इतना कि तेल ऊपर आ जाए। दस मिनट मैंने खूब भुनाई की थी। उसके बाद अगर आपके पास चिकन स्टॉक को वो डाल दें। मेरे पास यखनी नहीं थी तो मैंने क्या किया था, मैंने पानी में थोड़ा सा चिकन पाउडर, चिकन क्यूब जो था वो डिज़ोल्व कर लिया था, पानी डाल दिया। वन के जी राइस थे, मैंने उसे भिगो के रखा हुआ था, राइस डाल दिया और बस इस तरह से मैंने पुलाव बना ली थी। यहाँ पे आप सोच रहे होंगे बेसुरे से कप केक कहाँ से आ गए। एक्चुअली मेरी बहन बाहर गई थी, वो लेकर आई थी। ये ओरियो कप केक है, थे तो ये बड़े खूबसूरत, लेकिन गर्मी का हाल की वजह से इसकी सारी आइसिंग जो है वो पिघल चुकी है और ये बेड़ा गर्क हो गया इनका। लेकिन खैर टेस्ट बहुत अच्छा था, <laughs> लेकिन ऊपर से बदसूरत हो गए थे, बेशक्ल हो गए थे। और यहाँ पे चना पुलाव जो रेडी है। हाँ, एक और चीज़ कि इसमें हरा धनिया पुदीना भी मैंने ऐड किया था। मसाला जब भुना था ना उसी वक्त हरा धनिया पुदीना भी मैंने डाला था। और ये चना पुलाव रेडी है। साथ में थोड़ा सा मैंने चिकन का सालन बनाया था अब्बू के लिए, क्योंकि मेरे अब्बू जो हैं वो चने के पुलाव नहीं खाते इतने शौक़ से, उन्हें रोटी लाजमी चाहिए होती है, तो उनके लिए सालन बना था। और ये चने की पुलाव रेडी है, बिल्कुल ऐसे ऐसे देख के नहीं होती, चटपटी सी मसाले वाली वो बनी थी। बहुत से लोग अचार भी डालते हैं, आप लोग अचार भी डाल सकते हैं, लेकिन मेरे पास था नहीं इसलिए मैंने नहीं डाला इसमें।
और ये रात का टाइम था और घर में बिन बुलाया मेहमान आ गया था घर का बेड़ा गर्क करने के लिए। वो था आंधी, डस्ट से ही आपको अंदाज़ा हो गया होगा, इतना मिट्टी का तूफ़ान आया एकदम से। शाम तक इतनी गर्मी थी और अचानक से तूफ़ान आया और इतनी आंधी आई कि मिट्टी मिट्टी पूरे घर में हो गई है। अब अगर कल मासी ने छुट्टी कर ली ना तो घर को साफ़ करना भी मुश्किल हो जाएगा। अभी भी आसमान पर मिट्टी चढ़ी हुई थी, इतना कोई तूफ़ान था ना। मुझे ना आंधी बहुत बुरी लगती है क्योंकि इससे ना सारा घर जो है वो बर्बाद हो जाता है, इतनी मिट्टी मिट्टी हो जाती है, बहुत ही बुरा हाल हो जाता है। अगर मासी छुट्टी कर ले तो बहुत ही फजूल लगती है फिर। <laughs> बस ये रात का टाइम था और यहाँ पे मैंने मैंगो शेक बनाया था और वैसे मेरा दिल कर रहा था कुछ ठंडा ठंडा पीने को, तो मैंने शेक बना लिया। और बस यहीं पे व्लॉग को एंड करते हैं। अब आपसे नेक्स्ट वीडियो मुलाकात होगी, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।